Hello and welcome to the studio members. Maruti को आज के दिन हमने trade किया है एंड किसी काम में बिजी होने की वजह से हम अपना पूरी एनालिसिस आपके लिए शुरुआत से रिकॉर्ड नहीं कर पाए हैं, बिकॉज जो trade भी हमने एग्जीक्यूट किया है अपने मोबाइल फ़ोन से अपना trade एग्जीक्यूट किया है एंड जस्ट अभी हम अपने इस स्क्रीन के सामने आ पाए हैं। सो, इस वक्त जो प्राइस हमारा चल रहा है मारुति का 8784.90 का चल रहा है और इस वक्त प्रॉफिट जो अपना trade है वो भी रनिंग ही है, 17,000 प्लस के आसपास का हमारा प्रॉफिट इस वक्त चल रहा है ट्रेड्स के अंदर। एंड ऑर्डर बुक आप यहाँ पर देखेंगे टोटल देखिए 90 क्वांटिटीज़ के साथ ये trade हमने एग्जीक्यूट किया था अपना आठ हज़ार पाँच सौ इक्यानवे रुपये पंद्रह पैसे पर। सारी क्वांटिटीज़ भी हमारी आठ हज़ार पाँच सौ इक्यानवे पॉइंट पंद्रह पर एग्जीक्यूट हो गई थी एंड स्टॉप लॉसेस जो हमने इसके अंदर लगा रखे हैं अपने 8561 के स्टॉप लॉसेस हैं। सो प्राइस में मूवमेंट्स देखिए काफ़ी बड़े मूवमेंट्स हो रहे हैं एंड मारुति एक बुलिश मूव में है। एक्चुअली जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन था मारुति का आप देखेंगे तो लगभग 10% का मूव है। जिस रेंज पर मारुति ये आज के दिन आया है ना, ये इस रेंज पर साल के बाद से वापस प्राइस अपनी इस रेंज पर नहीं आया है। कब आया है ये? अपने लास्ट ट्रेडिंग सेशन में, तब जाकर के ये प्राइस वापस अपने ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी की कैंडल ने हमारे जितने भी हाइस थे सारे के सारे हाइस को ब्रेक किया। जैसे ये वाला हाइस है ना, इससे भी ऊपर का जो हाई था ये वाला था, इस वाली रेंज को प्राइस ने ब्रेक कर दिया था, ये वाली रेंज को। मॉर्निंग में अपने प्राइवेट ग्रुप के अंदर हमने एक स्टॉक शेयर किया था अपना, ये जो चार्ट शेयर किया था। सो आई होप कि हमें इसके अंदर से भी बाहर निकल जाना चाहिए। सो ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ के लगभग का प्रॉफिट हमारे यहाँ पर चल रहा है, 24,000। सबसे पहले हम जल्दी से बाहर निकलते हैं because very good eight eight double five, so eight eight five eight, eight eight six eight. So यहाँ से बाहर निकलना होगा। ऑर्डर बुक में चलते हैं, जो स्टॉप लॉस और स्टॉप लॉस ऑर्डर है इसको हम कैंसिल करते हैं अपना। ओके एंड पोजीशन बुक, अब इसको वन बाय वन सब 25,000 ठीक ठाक प्रॉफिट ही हुआ है आज का। सो स्क्वायर ऑफ लीजिए, सारे ऑर्डर्स अपने निकल चुके हैं। एंड फाइनली मारुति के अंदर हमने अपना ये trade आज का एग्जीक्यूट किया, ख़त्म किया और एक बहुत अच्छा, बहुत, अ, जितना भी रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो है, बिकॉज इतने अच्छे रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के लिए हमने trade एग्जीक्यूट नहीं किया था। देखिए प्राइस भी और भी ऊपर जा रहा है, लेकिन अभी निकल जाने के बाद ही ऊपर जा रहा है। प्राइस चले जाने के बाद लग रहा है कि नहीं निकलना चाहिए था, लेकिन कोई बात नहीं, हम तो निकल ही चुके हैं यहाँ से। प्राइस की मूव आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा हाई मूवमेंट के साथ मारुति हमारा trade कर रहा है आज के दिन। सो, हमारा जो टारगेट था वो हमने eight five eight seven double five पर लगा रखा था एंड इसके अंदर से हम जो बाहर निकले हैं eight eight six nine point three five पर हम यहाँ से बाहर निकले हैं। हम फिर से कहेंगे ये जो रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो आप देख रहे हैं, ये, अ, हमने इसके लिए अपना ये trade एग्जीक्यूट नहीं किया था। रिस्क और रिवॉर्ड रेशियो हमारा हमेशा की तरह नॉर्मली था, हम डे हाई पर निकलने वाले थे, बट ये जो मूव आया ये अनएक्सपेक्टेड मूव था। एक बार में प्राइस यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स के साथ ब्रेक कर गया है।
सो जिस वजह से हम यहाँ से भी बाहर निकल गए। एक हाई लगा देने के बाद से वापस प्राइस भी डाउन साइड की तरफ गिर रहा है। सो अब हमारा समय है मारुति को हम हायर टाइम फ्रेम and lower time frame पर एनालाइज करें एंड ये समझने की कोशिश करें कि क्यों हम इसके अंदर बाइंग के लिए ही बैठे रहे और क्या ऐसी पोजीशंस थी या किस ऐसे लेवल था, कौन सा ऐसा लेवल था जहां पर मारुति ने आज हमको एक कॉन्फिडेंस दिया कि हम इसके अंदर अगर बाइंग करते हैं तो अच्छा मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है। जैसे कि हमने आपको बताया कि आज ये स्टॉक अपने उस लेवल पर आया था जिस रेंज से हमने इसको आज के दिन trade किया था। ये जितनी भी लाइन्स हैं हम इनको सबको कर देते हैं डिलीट, वॉल्यूम्स को भी हाइड करते हैं। जो लेटेस्ट स्विंग मार्केट ने हमारा ब्रेक किया था, हम इस स्विंग को ड्रॉ कर लेते हैं। इसके ऊपर देखिए प्राइस अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करके आज एक अच्छी और एक सस्टेनेबल ओपनिंग इसने दी एंड प्रीवियस डे के हाई को इसने ब्रेक किया। अभी प्रीवियस डे के हाई को तो लास्ट टाइम ब्रेक किया था, बट हो क्या रहा था कि जो ओपनिंग हमारी हुई थी ये कहीं ना कहीं प्रीवियस डे के हाई के पास से हुई थी। अभी जब हम हायर टाइम फ्रेम पर ही आप इसको देखिए, ये देखिए कुछ यहाँ पर स्विंग्स, ये वाले स्विंग्स है एंड सबसे इंपॉर्टेंट प्रीवियस स्विंग्स ये वाले देखिए। इन स्विंग्स के पास से क्या हुआ था, मार्केट ने एक हाइज बनाया था। हाइज के बाद से प्राइस ने क्या किया था, उस एक हाई को प्रोटेक्ट किया एंड यहीं से स्विंग हाइज स्विंग लोज का ये मूवमेंट स्टार्ट होता है। कुछ समय तक अप साइड में सस्टेन हो जाने के बाद में वापस प्राइस अपना 8368 ये जो रेंज हमने भी ड्रॉ की इसके नीचे गिर गया एंड 2019 एंड ये है 2000 अपना 18। सो 2018 के बाद से अब जाकर के प्राइस हमारा उस रेंज पर आया है जिस रेंज से हमने इसको आज के दिन trade किया था। सो 2019, 20 एंड 22 अब ये प्राइस अपना उस लेवल पर है। ओके, 22 में इस रेंज पर इस लेवल पर आया है, यानी कि थ्री इयर्स के three year two to three years around के बाद। सो, अब देखिए प्राइस ने क्या किया है, जिस एक रेजिस्टेंस को प्राइस ने ब्रेक किया था, देखिए यहां से प्राइस ने ब्रेक किया था अपने लेवल को, नीचे की दिशा में गिर गया था, वापस प्राइस आज अपने उसी सपोर्ट पर था। एक दिन पहले प्राइस ने एक अच्छी volume के साथ 10% की मूवमेंट हमको मारुति के अंदर शो की थी एंड उस मूवमेंट के साथ प्राइस मेरा अपसाइड की तरफ सस्टेन किया था। मॉर्निंग में मारुति को अगर आपने देखा होगा, जब ये स्टॉक हमने अपने इसको पब्लिक नहीं किया था, प्राइवेट ग्रुप में दिया था, मॉर्निंग में हम आपको दिखाएं फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर जब आप देखेंगे तो इसके अंदर वॉल्यूम्स के ठीक ठाक ब्रेकआउट हो गए थे एंड ये वाला जो ब्रेकआउट हुआ था मॉर्निंग में 9:15 की कैंडल पर, प्राइस बिल्कुल अपने प्रीवियस डे के हाइस के पास में था। इसके नीचे देखिए प्राइस ने कितना बड़ा रिजेक्शन दिखाया है, ये एक पिन बार, मतलब प्राइस डाउन साइड की तरफ गिरा था, ऐसा नहीं था कि गिर नहीं रहा था, ये नीचे की दिशा में गिरा, गिरने के बाद में वापस प्राइस अप साइड की तरफ आ गया। लेवल आइडेंटिफिकेशन, लेवल आइडेंटिफिकेशन में ये कुछ एक पॉइंट्स हैं जो कि बहुत मदद करते हैं। लेवल आइडेंटिफिकेशन में कुछ एक या दो ही पॉइंट्स नहीं, कई सारे कॉन्सेप्ट्स एक साथ मर्ज करने पड़ते हैं, कई सारे कॉन्सेप्ट्स को हमें एक साथ लेकर के चलना पड़ता है। जैसे कि हमने देखा हायर टाइम फ्रेम पर प्राइस के अंदर जो लेवल है वो ये वाला है, प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन में प्राइस ने यहाँ तक एक हाई लगाया था और हाइस के बाद से प्राइस मेरा डाउन साइड की तरफ गिरा एंड जो मेरा हायर टाइम फ्रेम की रेंज थी 8368, वहाँ तक आने से पहले पहले प्राइस के अंदर देखिए किस तरह की वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए और प्राइस ने वापस क्या किया, अपने कल के ट्रेडिंग सेशन के हाइस को ब्रेक किया और 915 के अंदर एक कितनी बड़ी बुलिश कैंडल यानी कि एक पिन बार दिखा। अब अगर प्राइस को डाउन साइड की तरफ गिरना था ना तो उसको क्या करना था, 8368 की रेंज को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करती या फिर कम से कम अपना 915 का लो ब्रेक करता। ये सपोर्ट्स थे अगर मार्केट को नीचे की दिशा में गिरनी है तो। ऐसे हम लोग देखते हैं तो कल जब मार्केट मेरी अप साइड की तरफ जा रही थी तो इसके अंदर देखिए कुछ कॉन्टिन्यूस वॉल्यूम्स आनी स्टार्ट हुई। अगर हम इन कॉन्टिन्यूस वॉल्यूम्स के हाइस को मार्क कर लेते हैं ना तो ये एक सपोर्ट पॉइंट था, हम इसको भी एक सपोर्ट मान सकते हैं। मतलब कि यहाँ पर कितने सपोर्ट्स निकल रहे हैं मेरे, 8464 1, 84002, 83683, ये तीन सपोर्ट्स निकल रहे हैं। प्राइस को अब अगर नीचे की दिशा में गिरना है तो अपने इन सभी सपोर्ट्स को ब्रेक करके नीचे की दिशा में जाना चाहिए। बट प्राइस में हमें क्या, अभी हमने क्या बताया आपसे कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन में मार्केट ने 10% का मूव दिखाया, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, और ये जो लेवल्स थे ये प्रीवियस लेवल्स। लेवल आइडेंटिफिकेशन में आपको प्रीवियस डाटा को रीड करना होता है, प्रीवियस कैंडल्स को रीड करना होता है, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में intraday के दौरान जो भी लेवल्स बने होते हैं उनके साथ उनको मैच करना होता है। इतना डीपली हम यहाँ पर एक्सप्लेन नहीं कर सकते, बट कम समय में जितना अच्छे से अच्छा होगा हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। जैसे कि ये तीन रेंज हमने ड्रॉ कर ली, ओके। अभी वीडियो अगर आप स्किप करोगे तो ये रेंजेस कहाँ से ड्रॉ की ये शायद आप समझ ना पाओ और अचानक से आपके सामने ये वाली लाइन आ जाएगी, तो अपने ही आपको नहीं मालूम है कि लेवल्स हमने कहाँ से देख करके निकाले। ओके, कॉन्टिन्यूस वॉल्यूम्स आई, हमने इसको देख करके निकाला। ओके, अभी यहाँ पर देखिए मार्केट ने क्या किया है, सुजुकी ने, कि हाइस लगा देने के बाद में एक लो और लो के बाद में जो एक लेवल के हम वेट ब्रेक कर रहे थे, वेट कर रहे थे कि ये वाली रेंज अगर मेरी ब्रेक होती है तो देखिए ये कुछ एक स्विंग्स हमारे लगे थे मॉर्निंग में 1 2 एंड ये वाले 3। ये वाली जो मेरी कैंडल थी 940 की रेजिस्टेंस को प्रोटेक्ट कर रही थी। हम वेट कर रहे थे कि प्राइस बेशक अपने सपोर्ट्स तक नहीं आया और सपोर्ट्स के बाद में इसके अंदर देखिए कितना बड़ा रिजेक्शन मिला है, फिर भी हम वेट करेंगे कि प्राइस अपने रेजिस्टेंस पॉइंट्स को, जैसे कि मॉर्निंग की ये वाली जो दो कैंडल है ना, इनकी रेंज के अंदर जाकर के प्राइस अगर trade करने लगता है और मेरे स्विंग्स को अपर रेंज की दिशा में ब्रेक करता है, अपर साइड में ब्रेक करता है, तो इसके अंदर हम एक बाइंग साइड में जाने की कोशिश करेंगे। सो इसके अंदर हमने अपनी एक बाइंग साइड की पोजीशन डेवलप की थी एंड क्वांटिटीज हमारी यहाँ पर निकल करके आई थी 90 क्वांटिटीज के साथ हमने आज का trade अपना ये एग्जीक्यूट किया था। एंड बाइंग का लेवल हमारा कौन सा था, 8591.15, 8591, यहाँ पर आप देखिए 8591 हम ड्रॉ करते हैं और ये जो दो रेंजेस है ना इनके बीच में अपनी एंट्री है वो हमने यहाँ पर ली थी 8591 पॉइंट वन फाइव। ओके, ये देखिए ये बीच की रेंज निकल करके आई। हम अब इसको भी डिलीट कर देते हैं और डाउन साइड की रेंज को भी डिलीट कर देते हैं। ये मेरा एंट्री का पॉइंट बना था, मतलब हमें एंट्रीज कहाँ पर लेनी है ये कंफर्म, प्रीवियस स्विंग्स के पास से हमको एंट्री लेनी है। जब प्राइस अप साइड में जाकर के अपनी क्लोजिंग दे देता है तो कहीं ना कहीं यहीं से इसके अंदर वॉल्यूम्स आने स्टार्ट हो गए थे। देखिए रिट्रेसमेंट पर अपनी एंट्री हो गई थी एंड ये जो स्विंग्स हमारे लगे हुए थे प्रीवियस ये जो स्विंग्स थे और अपनी ये वाली जो कैंडल थी 145 की जो कैंडल थी, इसके थोड़ा सा नीचे जाकर के हमने कुछ अपने स्टॉप लॉस लगाया था। 8561 के मेरे स्टॉप लॉसेस थे। 8561 के लिए हमने कल की कुछ रेंजेस का भी यूज़ किया था एंड उनको मर्ज करके आज का ये अपना स्टॉप लॉस बनाया था। सो, ये अपना स्टॉप लॉस का एरिया बना था 8561। एंड कोशिश थी हमारी ये कि प्राइस के अंदर से जो हम बाहर निकलें तो मॉर्निंग में प्राइस ने जहाँ तक अपना एक हाई लगाया हम यहाँ से बाहर निकलें इस एक रेंज से। बट इसके बाद में आपने मार्केट देखी कि किस तरह से ये अपसाइड की मूवमेंट हुई है। एक एक कैंडल एक एक परसेंट की कैंडल थी, बहुत बड़े बड़े मूवमेंट, लगभग अस्सी अस्सी रुपये की एक कैंडल हमारी बनी है, अस्सी रुपये से ज़्यादा की। ओके, सो अगर लास्ट की टू कैंडल्स को ही हम अगर काउंट करें तो देखिए कितने रुपए की, दो सौ उनसठ रुपये की दो कैंडल्स है सिर्फ। ये तो मूव वगैरह हम कैश नहीं कर पाए फिलहाल, <laughs> ये तो होना था वो हो गया। सो इसके अंदर से जो अभी हम बाहर निकले हैं, थोड़ा बहुत भी जो भी हम मूव अपना कैच कर पाए हैं वो 8869 के आसपास का मूव हमने इसके अंदर कैच किया था। यहाँ पर हमने अपने सभी के सभी जितने भी टारगेट्स थे वो सारे के सारे हमने बुक कर लिए। सो video अगर अच्छा लगता है तो इसको लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए एंड अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए, ताकि मेरी ये जो एनालिसिस है, मेरा जो प्रयास है Price Action को लेकर के, जो अवेयरनेस हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि आम पब्लिक तक पहुँचे ही है। Because इंडिकेटर के ट्रैप में हर रोज़ कोई ना कोई फंसता है। इंडिकेट Price Action वहाँ से स्टार्ट कर, हो जाता है जहाँ पर इंडिकेटर्स आपके काम करने बंद कर देते हैं। ये जो लेवल्स थे हमारे, कोई भी इंडिकेटर नहीं जो आपको बता पाएगा कि हायर टाइम फ्रेम पर कौन सा स्विंग है आपका, because ये हमको मालूम है कि हमारे जो रेजिस्टेंस पॉइंट्स थे, ये मेरे स्विंग्स हैं, ये इंपॉर्टेंट हैं। कोई भी ऐसा इंडिकेटर नहीं है जो बता पाएगा कि ये जो रेजिस्टेंस पॉइंट्स हैं ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। इसके ऊपर अगर प्राइस हमारा ब्रेक कर चुका, ऑलरेडी ब्रेक किया हुआ है, तो हम देख रहे हैं। अभी देखिए इस एक चीज़ को समझने की कोशिश कीजिए आप, लेवल आइडेंटिफिकेशन की जो हम बात करें उसको हम इस एक ड्राइंग से समझने की कोशिश कर सकते हैं। जैसे एक ये पॉइंट है, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में, मतलब 2018 और 19 के charts में क्या हुआ था, highs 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 high and high. Box के थ्रू करेंगे तो काफ़ी लंबा पड़ेगा, इसको एरो से समझते हैं। देखिए प्राइस ने क्या किया, अप में गया था यहाँ से अप साइड की तरफ, ओके, अगेन प्राइस मेरा डाउन साइड की तरफ है अपने सपोर्ट्स पर, और सपोर्ट से फिर उठ करके ये अप साइड की तरफ चला गया था और वापस से प्राइस अपने सपोर्ट्स को ब्रेक कर दिया। ब्रेक कर देने के बाद में आज प्राइस और भी ऊपर गया तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में जो मंडे का सेशन था उसमें प्राइस ने एक हैवी volume के साथ अप साइड में ब्रेकआउट कर दिया था, मतलब अपने रेजिस्टेंस को प्राइस ने ब्रेक किया हैवी volume के साथ। अब जब आज का चार्ट देखेंगे तो देखिए क्या हुआ था, ये जो प्रीवियस मेरे स्विंग्स थे इनको कल के ट्रेडिंग सेशन में यानी कि मंडे के ट्रेडिंग सेशन में ब्रेक किया गया। और आज के ट्रेडिंग सेशन में हम क्या देख रहे हैं, मतलब हायर टाइम फ्रेम पर प्राइस ने मेरे स्विंग्स को मतलब डेली टाइम फॉर्मेट में प्रीवियस रेजिस्टेंस को मेरे एक कैंडल ने ब्रेक किया। अभी लोअर टाइम फ्रेम पर हम गए एंड लोअर टाइम फ्रेम पर चाहिए था कि मॉर्निंग के जितने भी स्विंग्स बने अगर मार्केट उनको ब्रेक करती है तो कहीं ना कहीं एक मूवमेंट आने की उम्मीद है इसके अंदर, क्योंकि वॉल्यूम्स तो मॉर्निंग में ही आ चुके हैं एंड जिस हिसाब से volume आई है, जैसी वॉल्यूम्स आई हैं उस तरह के मूवमेंट्स अभी नहीं हुए हैं। सो हमने क्या किया, अब हम लोअर टाइम फ्रेम पर आकर के इसको देखने लग गए कि लोअर टाइम फ्रेम पर अगर रेजिस्टेंस ब्रेक होते तो इसके अंदर हम एक बाइंग पोजिशन एक्टिवेट करेंगे अपनी, एक मूवमेंट अप साइड की, रिट्रेसमेंट पर अपनी एंट्री, स्विंग्स के stop loss and upper range के टारगेट्स। जस्ट सिंपल है, एक पॉइंट ऑफ व्यू चाहिए होता है कि किस पॉइंट ऑफ व्यू से हम मार्केट को देख रहे हैं। ओके, सो ऐसा नहीं है कि मारुति को हम ही ने आज trade किया, बहुत सारे लोगों ने trade किया होगा बिकॉज इस स्टॉक के अंदर काफ़ी अच्छे अच्छे मूवमेंट आए हैं लास्ट ट्रेडिंग सेशन में। ओके, सो अपने आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं एंड ओवरऑल जो आज का अपना प्रॉफिट है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट है। आई होप कि अगर हमको सही से याद है सो काफ़ी दिन पहले इस तरह के एक अमाउंट लगभग ट्वेंटी या फिर ट्वेंटी टू थाउजेंड का हमने डॉक्टर रेड्डी के अंदर से ग्रैब किया था। सो इतना बड़ा अमाउंट मेरे लिए ये एक बड़ा अमाउंट है, बेशक आपके लिए होना हो, मेरे लिए एक बहुत बड़ा और एक बहुत सेटिस्फाई अमाउंट है। सो सेकेंड टाइम हमने इतना बड़ा अपना एक trade intraday के सेशन के अकॉर्डिंग और stocks की ट्रेडिंग से हमने इतना बड़ा अमाउंट लिया है। हाँ, क्रिप्टो में जब हम trade करते हैं तो काफ़ी बड़े बड़े अमाउंट्स प्रॉफिट्स में आते हैं, बट जब हम बात करें stocks ट्रेडिंग में तो एक ठीक ठाक अमाउंट और एक डिसेंट सा प्रॉफिट हमारा ये आज का है। एंड आई होप कि आज की वीडियो से आपने कुछ ना कुछ सीखा होगा। सो, अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में। कल अगर हमें कुछ अच्छा सा स्टॉक मिलेगा तो आप लोगों के साथ उसको ज़रूर हम शेयर करेंगे। TELEGRAM CHANNEL का लिंक मेरा डिस्क्रिप्शन में, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे अच्छे stocks मॉर्निंग में हम देते हैं, आप उनको देख सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं, trade कर सकते हैं। Okay, so thank you, good bye and we will meet again.